हेलो दोस्तों, मैं हूं Renuka Dora और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। तो दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूं karela bharwa, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लज स्वादिष्ट। तो कैसे मैं बनाई हूँ बहुत ही आसान तरीके से, ना इसको बांधने की झंझट है, मैं इसको धागा भी बिल्कुल भी नहीं लगाऊंगी, ना इसको बॉयल करने की झंझट है, कुछ भी नहीं करना है। बहुत जल्दी से, बहुत फटाफट और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ karela ले ली हूँ और देखिए यहाँ मैं पांच karela ली हूँ और इसका अच्छी तरह से हम धो लेंगे। धोने के बाद में बीच से चीरा लगा देंगे। देखिए इस तरह से चीरा निकाल के इसके अंदर के जो भी इसमें बीजा है सब निकाल लूँगी बाहर। और ये देखिए बीजा भी यूज करूँगी मैं। तो पहले सबसे पहले तेल गरम कर लेंगे और सरसों तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो यहाँ पे देखिए मैं karela डाल दी हूँ। karela डाल के यहाँ पे हम स्लो आंच में हम इसको भून लेंगे। और जो बीजा था, बीजा ऐसे निकाल लेंगे और इसके ऊपर का जो छिलका स्किन है हम उसका इस्तेमाल करेंगे, उसको यूज में लाएंगे और बाकी सब बीजा को हम निकाल लेंगे। तो ये बीजा है ये karela के अंदर का और इसको हम मिक्सी जार में डाल दिए हैं। और यहाँ प्याज है, एक प्याज ली हूँ मैं, इसे भी हम पीसेंगे। और टमाटर भी यहाँ पर ली हूँ। तो टमाटर देखिए मैं यहाँ पे एक टमाटर ली हूँ और बड़ी वाली टमाटर है। इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दी हूँ साथ में ही और सबको पीस लेना है। तो देखिए यहाँ पे हम थोड़ा सा नमक डालेंगे ताकि इसके ऊपर स्किन में भी नमक आए और इसको फिर हम भूनेंगे। तो देखिए धीरे धीरे स्लो आंच में भून रहा है और भूनते भूनते ये सॉफ्ट भी हो जाएगा karela. तो इसी तरह से हमें चलाते चलाते इसको हम भून लेंगे, चारों तरफ से लाल हो जाएगा तब इसको हम निकाल लेंगे। और देखिए मसाला हम पीस लिए थे, karela निकाल के उसी तेल में हम मसाला को डाल दिए हैं। और मसाला को डाल के हम लगातार इस तरह से मिलाते रहेंगे, चलाते रहेंगे। और इसमें हम हल्दी डालेंगे, स्वा कलर के अनुसार यहाँ हल्दी डालेंगे हाफ चम्मच। और मिर्चा पाउडर यहाँ पे हम डालेंगे, ये कश्मीरी लाल मिर्ची है कलर के लिए, ये लाल मिर्ची पाउडर है यहाँ स्वाद के लिए, जितनी आप तीखी खाते हैं उतना डालिए। और यहाँ पे हम धनिया पाउडर डाले हैं हाफ चम्मच। और यहाँ जीरा पाउडर डालेंगे हाफ चम्मच। और सबको अच्छी तरह से हम भूनेंगे। और नमक स्वाद अनुसार, नमक हम karela में भी डाले थे, अब टमाटर में भी हम नमक डाल दिए हैं। जीरा डाली हूँ मैं। और सबको अच्छी तरह से इसी तरह लगातार चलाते चलाते हम भूनेंगे। जब तक इस एक्स्ट्रा ऑयल ना निकल जाए तब तक हम इसको भूनते रहेंगे। तो देखिए ये भुन भुना गया है, अच्छी तरह से हम भून लिए हैं। कढ़ाई में भी चिपक रहा है ये।
तो इसी तरह से हमको भुनना है और इसमें हम कुछ भी ज़्यादा मसाला नहीं डाले हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं। पर इतनी टेस्टी और इतनी यमी, इतनी स्वादिष्ट बनती है karela bharwa. बिना कोई झंझट का आप उसको ना बॉयल करें, ना उसका बॉयल करके उसका पानी फेंके और ना ही उसे आप बांधें। बिना बांधे भी आप karela bharwa बना सकते हैं मसाले के साथ। तो देखिए हम इसको निकाल के थोड़ा ठंडा कर लेंगे प्लेट में और इसको हम इसके अंदर भरेंगे और निकलेगा भी नहीं, चिप चिपक के ही रहेगा, इससे बाहर नहीं निकलेगा। तो इस तरह से हम एक हाथ से कर रहे थे, हम देखिए पूरा भर दिए हैं। अब जो मसाला बचा है उसका भी यूज करेंगे, जो एक्स्ट्रा मसाला बचा के रखना है। तो यहाँ तेल, यहाँ कढ़ाई में हम वो मसाला को हम डाल देंगे जो मसाले बची हुई है। अब इसमें हल्का सा हम पानी डालेंगे और इसको मिला लेंगे पानी में अच्छी तरह से मसाला को। अब यहाँ पे हम नमक चख लेंगे कि नमक कैसा है इसका। अब ये, ये पूरा मसाला अच्छी तरह से मिल गया पानी में। अब इसमें हम जो karela को हम रखे थे भर के, इसमें हम डाल देंगे। मसाले के साथ karela भी फिर से और थोड़ा पकेगा, इसमें हम ढक्कन लगा लेंगे पाँच दस मिनट के लिए। इसी तरह से हम छोड़ देंगे। जो मसाला भरे हैं उसका मुंह को ऊपर रख के और हम इसे ढक्कन लगा लेंगे और पाँच दस मिनट के लिए हम इसी तरह से इसको पकने के लिए रख देंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना, चैनल पे नहीं हो तो बेल आइकन के साथ प्रेस करना ताकि न्यू न्यू नोटिफिकेशन मिलते रहें, जो भी मैं वीडियो डालूँ आप तक पहुँच जाए। तो दोस्तों ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही टेस्टी भी बनती है। गर्मा गर्म चावल में आप इसे खाएं, मज़ा आ जाएगा। तो देखिए जितनी पानी था उसका हम सोख लिए हैं और पूरा इसमें karela में लटपटा दिए हैं। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। सच बोले दोस्तों, खाने में भी इतनी टेस्टी, इतनी स्वादिष्ट है कि आप बार-बार इसे बनाना खोजेंगे। हाँ, आप बार-बार इसी तरीके से बनाएंगे और खाएंगे। तो देखिए कितना अच्छा बन गया। अब इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और देखिए ये कितना अच्छा लग रहा है इसका लुक। और इसे इसके ऊपर में हम थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में फिर से न्यू रेसिपी के साथ, घर के बने हुए इंग्रेडिएंट्स के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, बाय बाय, टेक केयर।